Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आपका स्वागत है मेरे channel triple T tarot Hindi Urdu पे। और आज मैं रीडिंग करूंगी पिक अ कार्ड। आपके सामने सेवन कार्ड्स हैं, ठीक है। ये एक जनरल रीडिंग है, अगर आपके साथ रेजोनेट्स करे please like share and subscribe and hit the notification bell. आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, लेकिन मोस्टली रीडिंग इंग्लिश में होंगी। अगर आप इंग्लिश लिसनर हो और आपको इंग्लिश समझ में आती है then definitely follow me on Instagram. And also क्योंकि इंडिया में टिकटॉक बैन है, लेकिन फिर भी अगर आप वीपीएन यूज़ करके टिकटॉक ज्वाइन कर सकते हो तो डेफिनेटली ज्वाइन मी देयर, क्योंकि वहाँ पे फिर फ्री रीडिंग्स मिलेंगी आपको फॉर एवरी वीकेंड। ओके ओके तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आपके सामने सेवन कार्ड्स हैं और ये चाकरा रीडिंग है। आप जैसे कि रीडिंग आप ऑलरेडी देख सकते हो कि आपका कौन सा चाकरा इस वक्त ब्लॉक्ड है और आप उस चाकरा को कैसे हील कर सकते हो और ओपन कर सकते हो, और इस वक्त आपको एडवाइस की क्या ज़रूरत है उस चाकरा को ओपन करने को, क्योंकि हमें पता है कि हर चाकरा जो है वो किसी न किसी एरिया से या किसी न किसी आपकी लाइफ के मैटर से इन्वॉल्व होता है। तो ये चीज़, ये जो चाकरा रीडिंग है ये आपको ये बताएगी कि क्या पे आपको इस वक्त अपना फोकस करना चाहिए और कैसे आप अपनी लाइफ में सक्सेस, चेंज और ग्रोथ ला सकते हो और ये चाकरा क्यों ब्लॉक्ड है, ठीक है। तो आप एक से ज़्यादा भी कार्ड जो है वो चूज़ कर सकते हो, तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी लाइफ में इस वक्त क्या स्ट्रगल चल रही है और आप कैसे इंप्रूव कर सकते हो अपनी लाइफ को विद दिस चाकरा ओपनिंग। आप लोग चाकरा ओपनिंग की और चाकरा हीलिंग की, मेडिटेशंस की आप रीडिंग भी देख सकते हो यूट्यूब पे, लेकिन ये मैं आपको टैरोट की प्रिडिक्शन से आपको और ओरेकल्स कार्ड्स की प्रिडिक्शन से और अपनी इंसाइट से आपको बताऊंगी कि इस वक्त आपको क्या करना चाहिए और ये क्यों ब्लॉक्ड है और कैसे आप इंप्रूव कर सकते हो। तो सेवन कार्ड्स हैं, स्टार्ट करते हैं from here, one two three four five six seven. So आप एक से ज़्यादा भी कार्ड चूज़ कर सकते हो, तो आपको पता चल जाएगा इस वक्त कहाँ पे आपको इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है और ये चाकरा कैसे ओपन हो सकता है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आ, मैं आपके सामने ही लाइव रीडिंग शफलिंग करूँगी कि आखिर आपका चाकरा क्यों ब्लॉक्ड है और कौन सा चाकरा ब्लॉक्ड है और उसका रीज़न क्या है और आप कैसे इंप्रूव कर सकते हो। ओके, पाइल नंबर वन जिन्होंने ये वाला कार्ड चूज़ किया, लेट्स सी कि आपके नंबर वन जिन्होंने कार्ड चूज़ किया, देखते हैं आपका कौन सा चाकरा ब्लॉक्ड है। यहाँ पे लिखा हुआ है थर्ड आई चाकरा। ओके, तो we have the frequency of the third eye chakra, the the indigo flower of life supports our intuition and our inner knowing, our imagination and our psychic power. तो ये आपका ब्लॉक है। हो सकता है आप अपने इंट्यूशंस पे ट्रस्ट नहीं कर रहे हो, आपको खुद पे ट्रस्ट नहीं है, आपको अपनी गट फीलिंग्स पे ट्रस्ट नहीं हो रहा है, आपको लग रहा है कि चीज़ें आपके अगेंस्ट जा रही हैं और आपके हो सकता है कि ज़्यादातर आपको हेडेक भी रहता होगा, सर में दर्द भी रहता होगा और आपको समझ नहीं आती होगी क्या। मुझे लगता है आप में से काफ़ी सारे लोग ओवर थिंकिंग ज़्यादा करते हो या इस वक्त आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हो अपने आम, समझ नहीं आ रही है आपको कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है, ठीक है। तो आपके ये माथे वाली साइड पे या आपके सर वाली ये जो सामने वाली साइड है जहाँ पे माथा जैसे सामने नज़र आता है, फोरहेड वाली साइड पे, यहाँ पे थोड़ा सा पेन होता होगा आपको या सर वाली जगह पे होता होगा, because I feel like your third eye chakra is blocked. आप में से काफ़ी सारे लोगों को अपने थर्ड आई चाक्रा को ओपन करने की ज़रूरत है। जितना आप अपने इंट्यूशंस पे, अपनी गट फीलिंग्स को ट्रस्ट करोगे, उतना ही आपकी लाइफ में ये थर्ड चाक्रा ओपन होगा, ठीक है। आपको समझ आएगा कि आपको अपने ऊपर भी बिलीफ होगा और आपको यकीन होगा कि आप जो कुछ आपकी गट फीलिंग्स, आपके इंट्यूशंस या आपकी सिक्स सेंस आपको बोल रही है वो डेफिनेटली सही है। तो उन पे ट्रस्ट करना सीखिए। आपको वो ट्रस्ट नहीं है अपनी सिक्स सेंस पे, आपके इंट्यूशन पे, या आपके अंदर ये अब एक्टिव ही नहीं है, तो आपको एक्टिव करने की ज़रूरत है ताकि आपको खुद पे ट्रस्ट हो सके, आपको अपनी इंट्यूशंस पे, अपनी गट फीलिंग्स पे, आप लाइफ में रॉन्ग डिसीजन ना ले सको, आप लोगों पे आ, सोच समझ के ट्रस्ट करो, ठीक है। आपको पता होना चाहिए किसकी वाइब कैसी है, ठीक है। तो ये होता है थर्ड आई चाक्रा, जो आपको ऑलरेडी एक इंट्यूटिवली आपको पता चल जाता है कि आगे क्या करना है और you know decision कैसे लेना है, आ, कोई आपके लिए ठीक है या नहीं है, ठीक है। ये वाले मैटर्स लाइफ में आप देखते हैं कि ये किस तरह से इफ़ेक्टिव है आपकी लाइफ में इस वक्त, और फिर मैं एडवाइस देखूँगी कि आप क्या कर सकते हो। Let's see. Okay, तो हमारे पास है मून कार्ड, फिर हमारे पास है एस ऑफ सोर्ड। या आप में से डेफिनेटली लोगों को ये चीज़ क्लैरिटी है ही नहीं, ठीक है। आ, कुछ लोगों को आपको रिलेशनशिप की वजह से भी ये चीज़ प्रॉब्लम हो सकती है कि आपको ये समझ नहीं आती कि आपके लिए पार्टनर सही कौन है या क्या नहीं है। और अगर आपके सामने सामने वाला पार्टनर सही भी होगा, ठीक है, तो आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ रही होगी कि वाकई ये आपका आपका लवर है, आपका सोलमेट है, या आपका इस इंसान के साथ कोई स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, ये सिर्फ आपका एक इल्यूजन है कि आप इसमें ज़िंदा हो, ठीक है। तो आप हो सकता है कि काफ़ी लॉजिकल पर्सन हो, या bottom of the deck high priestess. तो आप में से डेफिनेटली काफ़ी सारे लोग आ, अपनी ये इंट्यूशंस को जो है वो एक्टिव कर सकते हो, ठीक है। और moon and with the high third eye chakra, ये सब कुछ इंट्यूशन को बताता है, हिडन फीलिंग्स को, आपकी गट फीलिंग्स को, आपकी सिक्स सेंस को। अगर ये आप अपने अंदर एक्टिव करोगे तो हो सकता है कि आप भी साइकिक बन जाओ और आपके अंदर ये काफ़ी पावर्स आ सकती हैं ट्रस्ट करने की, लेकिन आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा। लेकिन हो सकता है कि आप काफ़ी प्रैक्टिकल इंसान हो, आप काफ़ी एनालिटिकल हो, आप काफ़ी ओवर थिंकर हो, या आप सिर्फ फैक्ट्स पे बिलीव करते हो, जैसे लॉजिकल पर्सन होता है तो जो चीज़ आपके सामने होती है आपको उसी चीज़ पे ही बिलीव होता है। आप अपने माइंड की ज़्यादा सुनते हो, ये आपको समझ नहीं आता है कि ये चीज़ें क्या हैं, आपको लगता है कि ये चीज़ें आपको जो है ना ड्रैग कर रही हैं, या ये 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 चीज़ें आपको एक इल्यूजन है, एक डिसेप्शन है, इन चीज़ों पे ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। स्पेशली अगर मैं सिक्स सेंस की बात करूँ तो आप ज़्यादातर अपने इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को, अपनी गट फीलिंग्स को ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करते हो। आप ज़्यादातर अपने माइंड को चूज़ करते हो और आप अपने फैक्ट्स को चूज़ करते हो, जो चीज़ें आपके सामने होती हैं। तो आप काफ़ी प्रैक्टिकल, एनालिटिकल या आप काफ़ी लॉजिकल इंसान हो सकते हो, चाहे आप लड़की हो या लड़का, ठीक है।
या अगर आप काफ़ी इमोशनल या सेंसिटिव हो तो आपके अंदर ये क्वालिटी होनी चाहिए। शायद ये बोला जा रहा है कि आप अपने अंदर ये क्वालिटीज़ भी लेके आओ कि आप अपने आप को लॉजिकल भी बना सको, सिर्फ इमोशंस और फीलिंग्स को फॉलो करना भी सब कुछ ठीक नहीं होता है। तो अपने माइंड को बैलेंस में रखिए। लेकिन यहाँ पे ये बता रहा है कि ये चाकरा आपका ब्लॉक्ड है, ठीक है। तो इसका मतलब इसको ओपन करने के लिए सिर्फ अपने लॉजिक और माइंड जो आपके सामने है उस पर ही बिलीव मत कीजिए। कुछ चीज़ें एक सिक्स सेंस भी होती हैं, एक इंट्यूशन भी होती है, एक अंदर की फीलिंग भी होती है, उस पर भी ट्रस्ट करना सीखें, specially in the matter of love with the lovers and justice. जब आप किसी लवर को मिलें, किसी के साथ पार्टनरशिप करें, लोगों से मिलना जुलना हो आपका, फ्रेंडशिप हो या डेली बेसिस पे आपको बाहर जाना पड़े, जैसे वर्क करना है, जॉब करना है या कैरियर में आप जाते हो, तो आपको ऐसे लोगों में मिलना चाहिए। ऐसे लोगों से जब आप मिलोगे तो आपको डेफिनेटली कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि आपको माइंड में समझ नहीं आएंगी, लेकिन आपको डेफिनेटली ये चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी कि because this is the part of life. चाहे वो आपके इमोशनल रिलेशनशिप होंगे as a friendship, as a romantic partner, as a lovers, as a soulmates, या शादी जिनसे आपकी होगी या आप ऑलरेडी मैरिड हो, तो ये चीज़ें शायद आपकी ब्लॉक्ड हैं, ठीक है। अगर आप मैरिड वुमेन या मैन देख रहे हो इस वक्त वीडियो को, हो सकता है आपका पार्टनर आपसे ज़्यादा इमोशनल और सेंसिटिव हो और आपको ये चीज़ समझ ना आती हो कि वो ऐसी चीज़ें क्यों फील करते हैं। तो हो सकता है उनका इंट्यूशन ज़्यादा ऑन है, वो ज़्यादा इमोशनल हैं, सेंसिटिव हैं, वाटर साइन हो सकते हैं या एयर साइन, आप एयर साइन हो, स्पेशली आपके अंदर एयर साइन ज़्यादा है या आपका एयर मून हो सकता है, तो आप ज़्यादा लॉजिकल तरीके से सोचते हो या एनालिटिकल तरीके से सोचते हो, ठीक है। लेकिन रिलेशनशिप्स वाली जब बात आती है या लोगों के साथ पार्टनरशिप की बात आती है या फ्रेंडशिप की बात आती है, रोमांस की बात आती है, वहाँ पे ये चीज़ें लॉजिक शॉजिक काम नहीं आता। वहाँ पे फिर आपकी फीलिंग्स काम आती हैं, वहाँ पे बैलेंस काम आता है कि आप माइंड को भी बैलेंस में रखो और अपने इमोशंस को भी बैलेंस में रखो, ठीक है। तो आपकी लव लाइफ में इस वक्त अगर कोई पार्टनर है तो बैलेंस रख के ही अपने रिलेशनशिप्स को देखिए। हो सकता है कि आपकी दिल आपका कुछ कह रहा हो, माइंड आपका कुछ कह रहा हो, इमोशंस आपके कुछ और कह रहे हो, लेकिन आपका माइंड कुछ और कह रहा है। तो इसलिए बैलेंस बहुत ज़रूरी है। बैलेंस शायद इसलिए जस्टिस का कार्ड आया है, आपके लिए बैलेंस बहुत ज़रूरी है। अपने माइंड और अपने दिमाग को, अपने दिमाग और अपने दिल को डेफिनेटली अपनी फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को बैलेंस में रखिए, तभी जाके आपके लोगों के साथ ये पार्टनरशिप भी बनेगी। और ना आप लोगों से भागोगे ना लोग आपसे भागेंगे, ठीक है। तो शायद आपके लोग आपको या तो ठीक है, आप लोग आपको बोलते होंगे that you are very cold, ऐसा नहीं है। आप बहुत लॉजिकल हो, आप लॉजिकली तरीके से सोचते हो, एनालिटिकल तरीके से सोचते हो। तो जो लोग सेंसिटिव इमोशनल लोग हैं वो तो हर्ट होंगे ऑब्वियसली। तो आपको इसलिए मैं बोल रही हूँ कि ये बैलेंस की ज़रूरत है इस वक्त। आपको अपने इमोशंस को भी बैलेंस की करने की ज़रूरत है। आप अपने इमोशन से भाग रहे हो, ठीक है, आप लॉजिक को चूज़ कर रहे हो, यहाँ पे अपने माइंड को चूज़ कर रहे हो, अपने लॉजिक को चूज़ कर रहे हो, लेकिन लॉजिक और माइंड में ये लव वाली बातें नहीं आती, समझ नहीं आती, क्योंकि माइंड तो हमेशा एक एक किस्म का प्रोसेस है, एक एक स्ट्रक्चर है, एक काम उस चीज़ पे काम करता है जो आप उसको फीड करोगे, ठीक है। तो आप शायद इस तरह के पर्सन हो कि ज़्यादा इमोशनल लोगों से या ज़्यादा इमोशनल चीज़ों से या इमोशनल फीलिंग से आप भागते हो, ठीक है, या आपके लिए बहुत एग्जॉस्टिंग हो जाता है, लेकिन फेस तो करना पड़ेगा और अपने इंट्यूशंस पे भी ट्रस्ट करना सीखिए, अपने इमोशंस को फील करना सीखिए, शायद यही आपको बोला जा रहा है, ठीक है।
एडवाइस देख लेते हैं आपके लिए क्या है पाइल नंबर वन, कि आपके लिए एडवाइस क्या है। तो इस तरीके से आप अपने जो है चाकरा को आ, वो ओपन कर सकते हो जो ब्लॉक्ड है इस वक्त, या आपकी सिक्स सेंस ब्लॉक है, आपकी इमोशनल सेंस ब्लॉक है, या आपको बैलेंस करने की ज़रूरत है इन चीज़ों को। अगर आप बहुत ज़्यादा माइंड वाले पर्सन हो, एनालिटिकल हो, लॉजिकल हो, तो डेफिनेटली इन चीज़ों को भी बैलेंस में लाने की ज़रूरत है। अगर आपको लव और रिलेशनशिप्स में या लोगों के साथ पार्टनरशिप में या कहीं पे भी ज़िंदगी में आपको फेस करना पड़ेगा, तो वो चीज़ें आपको बैलेंस में रखने की ज़रूरत है। So we have signs and reminders. तो आपके सामने बहुत ज़्यादा साइंस और रिमाइंडर्स हैं। मुझे लगता है गॉड आपसे डेफिनेटली बहुत सारे साइंस एंड सिंबल्स के थ्रू कनेक्ट कर रहे हैं। तो हो सकता है फीचर्स के थ्रू, जैसे आपको फीचर्स नज़र आते हैं, बटरफ्लाइज नज़र आती हैं, बर्ड्स नज़र आते हैं, या कुछ भी ऐसी चीज़ें, ड्रीम्स हो सकते हैं आप, लेकिन आप उन पर गौर नहीं करते हो। तो गौर करने की कोशिश करो अपने इर्द गिर्द के आपको गॉड की तरफ से क्या साइंस दिए जा रहे हैं। And we have a clear, cancel and release. या तो आप शायद हो सकते हो कि आप साइन आपके सामने भी हों, ठीक है, या आपको आपके इंट्यूशन सामने नज़र भी आते हैं, फिर भी आप बोलते हो no, I have to choose my mind. So आपके अंदर ये चीज़ हो सकती है काफ़ी स्टबर्न नेचर कि आप चेंज नहीं होना चाहते और आप इमोशनल नहीं होना चाहते, लेकिन ये एक वीकनेस नहीं है, आपको बैलेंस रखना ही ज़रूर ज़रूरी है, ठीक है। और ये ये चाकरा आपका ब्लॉक्ड है। So clear, cancel and release. आप बोल देते हो नहीं मुझे तो ये करना ही नहीं, ये चीज़ वीक करती है या ये चीज़ मेरे अंदर, वो मेरे अंदर है नहीं। आपको डेफिनेटली फोकस करना चाहिए और रिलीज़ करना चाहिए इस चीज़ को एंड वर्क करना चाहिए। यही आपके लिए एडवाइस है, ठीक है। और ये चाकरा आपका ब्लॉक्ड है, इसको ओपन करना ज़रूरी है। अपने सिक्स सेंस को, अपने थर्ड आई चाकरा को, अपने इंट्यूशंस को, अपने गट फीलिंग्स को ट्रस्ट कीजिए, ठीक है। माइंड भी एक चीज़ अच्छी चीज़ है, आप लॉजिकल या एनालिटिकल तरीके से सोचते हो या डील करते हो लाइफ को, रिलेशनशिप्स को, चीज़ों को, लेकिन सम टाइम ऐसी जगह भी होती है जहाँ पे आपको इमोशनल होना पड़ता है, सेंसिटिव होना पड़ता है, या अगले इंसान की इमोशंस और सेंसिटिव को भी देखना, सेंसिटिविटी को भी देखना पड़ता है, तभी जाके कंप्रोमाइज़ आता है लाइफ में और रिलेशनशिप्स में, ठीक है। तो ये आपकी रीडिंग है। हेलो पाइल नंबर टू, अगर आपने card number two two choose किया है तो देखते हैं आपका कौन सा चाकरा ब्लॉक्ड है और आप कैसे उसको हील कर सकते हो और इस वक्त ओपन कर सकते हो। So this is a throat chakra. Okay, the frequency of the throat chakra, the blue flower of life, supports our self expression and our sense of peace and balance. So आपका नंबर फाइव हो सकता है लाइफ पाथ नंबर है, आपका डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। और आपका थ्रोट चाकरा इस वक्त क्लोज्ड है, ठीक है। आप ज़्यादा थ्रोट चाकरा का मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप बोल नहीं रहे हो, आप बोल रहे हो, लेकिन हो सकता है आप इमोशनल चीज़ें ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो इस वक्त। आपको इमोशनल अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करने में इस वक्त डिफ़िकल्टी हो रही है, आप अपने आप फीलिंग्स को रिप्रेस्ड कर रहे हो, कोशिश कर रहे हो कि इन चीज़ों को सामने ना लाओ या किसी से एक्सप्रेस ना करो, या आपका सेल्फ ऑफ सेंस भी हो सकता है जो आप अपने आप को ज़्यादा ट्रू तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर रहे हो।
ठीक है। अगर आपके अंदर क्रिएटिविटी है या आप लोग पब्लिक स्पीकर हो, आपकी एक अच्छी आवाज़ है, आप एक अच्छे तरीके से बोल सकते हो, राइट कर सकते हो, कोई चीज़ पब्लिश कर सकते हो, कोई चीज़ ड्रा कर सकते हो, तो आपको अपनी लाइफ में इस वक्त इस वक्त आपका टैलेंट है जो आपको अपने इस टैलेंट को एक्सेप्ट करना चाहिए और कुछ उस पर वर्क करना चाहिए। तो ये थ्रॉट चाक्रा आपका क्लोज्ड है, ठीक है। आपका sense of speeching, sense of talking, sense of expressing, ये चीज़ बंद है आपके अंदर, ब्लॉक्ड है और आपको इस वक्त हील करने की ज़रूरत है। आप हो सकता है ज़्यादातर अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं करते हो, उसको रिप्रेस कर देते हो, बॉटल में बंद कर देते हो। आप चाहते हो कि आपको ये लगता है कि अगला इंसान आपको नहीं समझेगा, या आप अपने गुस्से को छुपा देते हो, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर देते हो। किसी सेंस में भी अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना इज़ इम्पॉर्टेंट, ठीक है। लेकिन वो चीज़ आपकी क्लोज्ड है और यही यही वजह है कि शायद इस वक्त आप ज़्यादा जो है वो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो अपने आप को। एक ब्लॉकेज है आपका जो इस वक्त आपको लोगों को एक्सप्रेस करने में या अपने आप को एक्सप्रेस करने में आपको डिफ़िकल्टी हो रही है इस वक्त, या आपको अपनी क्रिएटिविटी को एक्सप्रेस करने में भी डिफ़िकल्टी हो रही है। आपका एक टैलेंट है लेकिन आप उसको एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो। तो ये एक बहुत अच्छा तरीका है इस वक्त आप अपने आप को एक्सप्रेस करो through writing, publishing, singing, acting, जो भी आप जिसमें आपकी आवाज़ शामिल है, आप किसी तरह से एक्सप्रेस कर सकते हो अपने आप को। जो भी आपके अंदर है उस चीज़ को एक्सप्रेस कीजिए, राइट करके या बोल के, ठीक है, किसी तरह से भी इस चीज़ को एक्सप्रेस करें। तो देखते हैं आप इस तरह से क्या कर सकते हो, इस वक्त आपका क्या करना चाहिए। या देखें आपको डेफिनेटली या ये चीज़ मुझे नज़र आ रही थी ऑलरेडी, ओके। तो आप हो सकता है किसी के लिए आपको फीलिंग्स हैं लेकिन आप ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, आपको लगता है कि ये इंसान आपको रिजेक्ट कर देगा, ठीक है, ओके। आप लोग अर्थ साइन हो सकते हो, स्पेशली विर्गो, टॉरस भी हो सकता है, विर्गो भी, कैप्रिकॉन भी। And we have the tower, it's a Mars energy, तो डेफिनेटली एरीज या स्कॉर्पियो हो सकते हो आप। आप फायर साइन भी हो सकते हो, सैजिटेरियस, एरीज और स्कॉर्पियो हो सकते हो अगर वाटर साइन है या कैंसर, ठीक है, कोई साइन भी आपका हो सकता है, लेकिन ये वाले साइन यहाँ मुझे स्पेशली आप अगर अर्थ साइन हो तो आपके लिए डेफिनेटली फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना बहुत डिफ़िकल्ट है, चाहे आप विर्गो भी हो, ठीक है, या आपको ये वाली क्वालिटीज़ अपने अंदर लानी चाहिए, विर्गो वाली qualities. Virgo is the rule by Mercury, तो काफ़ी एक्सप्रेसिव हैं, एनालिटिकल हैं, सोचते हैं, एक्सप्रेस करना आता है, इंटेलिजेंट है वो, आप स्मार्ट हो, ठीक है, आप आप काफ़ी बिजनेस ओरिएंटेड हो, ठीक है, और आपका माइंड वर्क में, बिजनेस में, एजुकेशन में, इस फील्ड में ज़्यादा चलता है। लेकिन जहाँ बात आती है अपने आप को एक्सप्रेस करने की, इमोशंस को एक्सप्रेस करने की, या आ, अपने आप को एक्सप्रेस करने की, या किसी तरह से आप अपने लिए स्टैंड लेना चाहते हो या कुछ करना चाहते हो, किसी की तरफ एक्शन लेना चाहते हो, तो वो चीज़ आपको मोटिवेट नहीं करती। आपको लगता है ये इंसान आपको रिजेक्ट कर देगा, specially in the matter of love and romance. आपको डेफिनेटली आपका चाक्रा ब्लॉक्ड है, आपको लगता है कि ये इंसान आपको रिजेक्ट कर देगा, इग्नोर कर देगा, और आप हो सकता है पास्ट में आपने कुछ इस तरह का रिलेशनशिप एक्सपीरियंस किया है या ये आपका एक्सपीरियंस आपके चाइल्डहुड से आ रहा है इस तरह से कि आपको एक ट्रॉमा है जो आपके बचपन से ही है कि आपको एक्सप्रेस करना नहीं आया, आपको ऐसा फैमिली इन्वायरमेंट मिला है जिसमें आपकी आपकी, आपको शायद इतनी ज़्यादा you know आपको इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दी गई या आप जो बात करते थे उसको इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती थी, तो आप हमेशा फिर आपने क्या किया, एक एक कोने में ही रहना शुरू कर दिया और चुप ही रहना शुरू कर दिया। आपको लगा कि आपकी बात की कोई वैल्यू नहीं है या आपको लगा कि आपके कोई आपसे कोई मतलब आप हो सकता है आप काफ़ी इंट्रोवर्टेड पर्सन रहे हो, आप अर्ली आपकी एज में ही आपको इंडिपेंडेंस समझ आ गई थी, तो आपने हमेशा अपने आप को क्लोज्ड ऑफ करना ही सीखा है, तो इसलिए बहुत डिफ़िकल्टी हो सकती है। या आप काफ़ी इंट्रोवर्टेड इंसान हो तो आपको लगता है कि आ, लोगों को आपकी समझ नहीं आएगी अगर आप एक्सप्रेस करोगे, तो आप ज़्यादातर आपका टाइम जो है वो अपनी वर्क पे, एजुकेशन पे, आपके बिजनेस, कैरियर, ये ज़्यादातर फोकस आपका वहीं रहता है, ठीक है। आप अपना एंगर हो सकता है किसी, स्पेशली अगर आप मेल हो या आप लड़की भी हो, तो आप अपना एंगर, अपनी फ्रस्ट्रेशन जो है वो कोई फ़िज़िकल वर्क करके या एक्टिविटी करके या आप कोई ट्रैवल करके, कोई एडवेंचर करके या आप कहीं अलोन जाके अपना टाइम जहाँ स्पेंड कर सकते हो, तो आपको काफ़ी कंफर्टेबल आप फील करते हो जब आप अलोन हो। आपको लगता है कि किसी और के साथ अगर अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करोगे तो वो आपको समझेगा नहीं। ऐसा नहीं है, आप कब तक अलोन रहोगे, आपको डेफिनेटली लोगों को लेट इन करना पड़ेगा और अपने आप को एक्सप्रेस करने की कोशिश कीजिए, स्पेशली इमोशनली, ठीक है। तो हो सकता है कि आप अगर फ्रेंड्स में भी हों तो वो लोग यही समझते होंगे कि आप ज़्यादा बोलते नहीं हो, आपका थ्रोट चक्र डेफिनेटली क्लोज्ड है। तो आप देख लेते हैं कि आपके लिए एडवाइस क्या है, आप क्या कर सकते हो। इस चीज़ को रो, इस चीज़, इस इस साइकिल को ब्रेक कीजिए विद अ टावर, ठीक है। अपनी खामोशी को तोड़िए विद अ टावर। और ये मत सोचिए कि कोई आपको इग्नोर कर देगा, आपको रिजेक्ट कर देगा। It's okay, अगर रिजेक्ट कर देगा तो क्या होगा, मतलब they they will say you yes और नो, ठीक है। आप ओपन माइंड के साथ लोगों के साथ जाइए ना, इतना मत सोचिए कि उस चीज़ को अपने दिल पे मत लीजिए। आप हो सकता है नो को या रिजेक्शन को आप काफ़ी हार्ट पे ले जाते हो, आप काफ़ी सेंसिटिव हो सकते हो इनसाइड, तो आप छोटी छोटी चीज़ों को सेंसिटिव ले लेते हो, ऐसा नहीं है। तो आपको डेफिनेटली इस चीज़ को, इस साइकिल को ब्रेक करना पड़ेगा। और ये ऐसे ही अलोन रहने में तो आपको फिर कभी इस तरह की रिलेशनशिप नहीं मिलेगा, कभी फ्रेंडशिप नहीं मिलेगी, या आ, लोगों को ये समझ आएगा कि आप आप काफ़ी रूड हो, आप काफ़ी एटीट्यूड में हो, लेकिन ऐसा नहीं है, आपको एक्सप्रेस करना नहीं आता है। तो इस इस साइकिल को ब्रेक करना पड़ेगा, आपको तोड़ना पड़ेगा इस खामोशी को, ये ठीक नहीं है आपके अंदर ये। तो आप इसको फिर गलत तरीके से यूज़ कर सकते हो, मतलब हो सकता है आपको एंगर होता होगा, फ्रस्ट्रेशन होता होगा, क्योंकि फीलिंग जो आप एक्सप्रेस नहीं कर रहे, आपके अंदर जो चीज़ आप बोलना चाह रहे हो, एक्सप्रेस करना चाह रहे हो, चाहे वो किसी फॉर्म में भी हो या किसी तरीके से भी हो। इवन हो सकता है आप अपनी वर्क वाली जगह पे भी नहीं बोल पाते हो, अपने लिए स्टैंड नहीं ले पाते हो, हो सकता है, ठीक है, कहीं पे भी डिफ़िकल्टी, लेकिन आपको एक्सप्रेस करने में, अपने आप पे स्टैंड अप करने के लिए डिफ़िकल्टी होती है।
We have yes, तो आपको जिस जिस चीज़ की परेशानी है, आंसर is yes. Okay, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये आपका टाइम है इस वक्त अपने आप को फ्री करने का और अपनी लाइफ में एक नए तरीके से जर्नी को स्टार्ट करने का। And the next is healing energy. या तो आप देखें, आप जब तक इस चीज़ को ट्राई नहीं करेंगे, हील नहीं करेंगे, वो चीज़ आपको कैसे मिलेगी। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि पास्ट वाले हर्ट को हील कीजिए और पास्ट को अपने दिमाग से निकालिए और दोबारा से न्यू चीज़ों को ट्राई कीजिए। Take action, express yourself and do the things. आप अपना अपने हिस्से का काम करो और अगर कोई uh, इंसान आपके साथ एंड लिसन डीपली, जो आपका दिल करता है, जो आपका मन करता है, उसी को सुन के आप वो चीज़ करो, बोल दो, एक्सप्रेस करो। लेकिन अगर उसको स्टॉप करोगे तो डेफिनेटली फिर आपको वो चीज़ नहीं मिलेगी। So this is your reading. Like, share and subscribe. एक ग्रुप नंबर थ्री देखते हैं, अगर आपका कार्ड नंबर थ्री है तो आपका कौन सा चाकरा इस वक्त ब्लॉक्ड है और आपको कैसे वर्क करना चाहिए और इम्प्रूव करना चाहिए। So we have the root chakra. The frequency of the root chakra, the red flower uh, of life, stimulates passion and supports our sense of security on this physical plane, both in our bodies as well as in the physical world. Okay, तो आपका रूट चाकरा इस वक्त ब्लॉक्ड है। इसका मतलब आपको इनसिक्योरिटी फील होती है अपने अंदर, अपनी बॉडी में, अपनी बॉडी फिगर में, अपने अपनी अपने इंडिपेंडेंस में। आपको ये आपको इनसिक्योरिटी किसी तरीके से भी फील हो सकती है, स्पेशली अगर आप अपनी लाइफ को दूसरों के साथ कंपेयर करते हो, दूसरों की सक्सेस के साथ कंपेयर करते हो। आपको लगता है कि आपसे ज़्यादा लोग अमीर हैं या रिच हैं या वो ज़्यादा स्टेबल हैं या उनकी जॉब अच्छी है, कैरियर अच्छा है, तो आपको ये चीज़ें इस वक्त आपका रूट चाकरा जो है वो ब्लॉक्ड है। आपके अंदर इनसिक्योरिटी बहुत ज़्यादा है या आप अपने ऊपर सेल्फ क्रिटिकल बहुत ज़्यादा हो, आप नेगेटिव ज़्यादा सोचते हो पॉजिटिव की बजाय। और आप विद the root chakra का मतलब ये भी हो सकता है कि आपके अंदर ये जब सेंस ऑफ सिक्योरिटी आएगा तभी आपको अपनी लाइफ में हर चीज़ अच्छी लगने लगेगी and you will be grateful जो चीज़ आपके पास है, ठीक है, ना कि उन चीज़ों के लिए जो चीज़ नहीं है, इवन तो वो है ही नहीं, लेकिन आपको रूट चाकरा आपका ब्लॉक्ड है इस वक्त, तो आपको एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी है, चाहे वो फिजिकल वर्ल्ड में है, एक मटेरियलिस्टिक लाइफ हो सकती है, उसकी वजह से आपको एक इनसिक्योरिटी फील होती है, या ये आपकी बॉडी की वजह से भी हो सकती है जो आपको इनसिक्योरिटी फील फील होती है। जो भी चीज़ जो भी फिजिकल लेवल पे है वो चीज़ आपको ब्लॉक करती है और आप उसको इनसिक्योर फील करते हो उस चीज़ की वजह से, ठीक है, चाहे वो अपनी अपनी वजह से है, चाहे अपनी रेपुटेशन की वजह से है, एक इमेज है, एक कैरियर है, एक एक जॉब है, उसकी वजह से है, ठीक है, एक इनसिक्योरिटी है आपके अंदर, उस चीज़ को ये चा, चाकरा आपका ब्लॉक्ड है और आपने इस पर वर्क करना है ताकि आपको ख़ुद के अंदर सिक्योरिटी फील हो, अपनी बॉडी के अंदर आप एक्सेप्ट करो, आप जैसे भी हो या आपका जैसा भी इन्वायरमेंट है या जैसे भी आपकी लाइफ है। Don't compare your life with everyone else, okay. सबकी अपनी डिफरेंट डेस्टिनी है, आपको नहीं पता कौन कहाँ से आ रहा है और कैसे कमा रहा है और कहाँ से क्या कर रहा है, ठीक है। आप अपनी सिक्योरिटी पे फोकस करो और जो आपके पास है उसके लिए ग्रेटफुल हो। Now let's see आप क्या कर सकते हो इसको इम्प्रूव करने में? या लुक एट दिस फ्यूचर, अपने ऊपर फोकस करो, अपने फ्यूचर पे फोकस करो। Don't compare your life with everyone, okay. इसी तरह से आप अपने इस चाकरा को हील कर सकते हो। ये आपके लिए एक बर्डन है जो आपने ऊपर ऊपर रखा हुआ है। और या एस ऑफ सोर्ड्स, ये टाइम आ गया है कि आप अपनी, अपने, अपने लिए कुछ करो। कोई ऐसा आइडिया अपने माइंड में लाओ कि आप अपने आप को इतना इनसिक-, अपना सिक्योर बना सको, स्टेबल बना सको। आप, आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए कि आपके पास भी हर चीज़ है। You are independent, you are beautiful, you are good looking, you are charming, you are attractive. आप लड़की हो तो बहुत खूबसूरत हो, आप लड़के हो तो बहुत हैंडसम हो। आपके अंदर ये कॉन्फिडेंट होना चाहिए जो नहीं है। सो, आपको, आपको ये क्लैरिटी, अपना माइंड क्लियर करना पड़ेगा, आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा आप जैसे भी हो, ठीक है। और अगर आपके पास जॉब नहीं है, डेफिनेटली फोकस ऑन योरसेल्फ। ऐसे तरीक़ों से, ऐसी जॉब पे, ऐसी स्टडी पे, ऐसी एजुकेशन पे या ऐसे करियर पे या आप जॉब वाली जगह पे, ऐसी जगह पे फोर्स करो जहाँ पे आपको कुछ चीज़ मिल सके। You can prove yourself, right? ना कि दूसरों के साथ अपनी लाइफ को कंपेयर कीजिए। आप लियो हो सकते हैं, कैंसर हो सकता है आपके चार्ट में, या आप फायर साइन हो सकते हो या अर्थ साइन हो सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ बड़ी बहुत ही क्लियरली नज़र आ रही है, ये एक बर्डन है आपने जो अपने ऊपर रखा हुआ है, अपने चेस्ट पे, अपने आ, आप लोगों के साथ अपनी लाइफ को कंपेयर करते हो, ठीक है। सो आपको अपने अंदर सिक्योर होना पड़ेगा, या ये वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जिसकी वजह से आपको लगता है कि आप लोगों की लाइफ में ज़्यादा खुशियाँ हैं, लोग ज़्यादा खुश हैं, मेरी लाइफ में ऐसा क्या है, ठीक है। तो ये बर्डन है, आप अपनी लाइफ को डेफिनेटली नेगेटिव तरीके से कंपेयर करते हो दूसरों की लाइफ से। विद द सेवन ऑफ पेंटिकल्स, आप में से काफ़ी सारे लोग अपना टाइम भी बहुत वेस्ट करते हो सोच सोच के, और वेट का आपको हमेशा वेट ही रहता है कि कब अपॉर्चुनिटी मिलेगी और कब आप कुछ करोगे। देखें, आप वेट करने से कुछ नहीं होगा, you have to make the opportunity. आपको खुद ये क्लैरिटी होनी चाहिए that I can do it. आपके पास थाली में, प्लेट में ये चीज़ नहीं आएगी कि यहाँ पे जॉब आ रही है, आप जॉब में अप्लाई कर लो, या ये कैरियर आपके लिए ठीक है, यहाँ पे चले जाओ। ऑटोमेटिकली किसी को नहीं मिलता हर चीज़, मेहनत करनी पड़ती है विद अ चैरियट। आपको चैलेंजेस से गुजरना पड़ता है, आपको गिव अप नहीं करना पड़ता। जो चीज़ आपको चाहिए आप उसके पीछे जाते हो, भागते हो उसके पीछे विद अ चैरियट एनर्जी। ये इंसान चैलेंजेस से निकल के आ रहा है, ठीक है, और उसको पता है with this black and white कि क्या मेरे लिए सही है और क्या मेरे लिए गलत है। तो आपके अंदर क्या ये कॉन्फिडेंट है? नो, क्योंकि आपका रूट चक्रा ही ब्लॉक्ड है। और आप इसी तरह से अपनी लाइफ में इंप्रूवमेंट ला सकते हो, बजाय इसके कि आप वेट करो कि वेट करोगे कब आपको कुछ मिलेगा, कब आपकी लाइफ चेंज होगी, कब आपकी लाइफ में खुशियाँ आएंगी, कब आपकी लाइफ में सक्सेस आएगी। वेट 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 कब तक करेंगे आप? वेट करने से तो आपको कुछ नहीं मिलेगा, लाइफ वहीं की वहीं रहेगी, ठीक है ना। आप सर्कल के में जो घूमोगे तो सर्कल ही रहेगा ना, सर्कल जो है उसमें सर्कल में ही आप वो वो चेंज तो नहीं हो रहा, आप सर्कल में ही घूम रहे हो। तो चेंज योर थॉट।
Do something different. अपना पर्सपेक्टिव चेंज कीजिए with the ace of swords. Clarity लाइए दिमाग में। अब टाइम आ गया, एक प्लान एक बनाइए, एक स्ट्रैटेजी प्लान बनाइए कि मुझे ये चीज़ करनी है और आप उस पर फिर फॉलो करो, उस पर फिर गिव अप नहीं करना। विद द चैरियट, उस चीज़ के पीछे जाओ, उसके लिए लड़ो, फाइट करो। और with the strength card and chariot, give up नहीं करना है, चाहे हालात जैसे भी हों, गिव अप नहीं करना है। कीप योर सेल्फ पॉजिटिव। और हो सकता है अपनी डिज़ायर्स को कंट्रोल में रखिए, ठीक है, क्योंकि हो सकता है जो लोगों के पास है, अगर आपके पास नहीं है, अगर आप उसको कंपेयर करोगे तो होगा क्या बदले में, आपको तो कुछ नहीं मिलेगा, एक नेगेटिविटी ही लाइफ में आएगी। So please don't compare your life with other people and stop waiting. आप जितना वेट करोगे आप वेस्ट करो अपना टाइम। आपके सामने अपॉर्चुनिटी नहीं आएगी, आप उसको अपनी उस अपॉर्चुनिटी को क्रिएट करोगे, उस चीज़ के पीछे जाओगे आप। एंड विद दिस चैरियट आपने उस पर गिव अप नहीं करना है। विद द स्ट्रेंथ कार्ड आपके अंदर इतनी हिम्मत, इतनी स्ट्रगल होनी चाहिए कि आप हर चीज़ को फेस कर सको। अगर आप अपनी लाइफ को किसी और के साथ कंपेयर कर रहे हो तो आपको ये भी देखना है कि उस इंसान के अंदर हिम्मत कितनी है, उस इंसान ने कितने साल या कितने सालों में ये मेहनत की है, फिर उसको ये चीज़ मिली है, ठीक है। So definitely wait, do not wait and waste your time. आपको अंदर ये सिक्योरिटी होनी चाहिए और आपको डेफिनेटली एक क्लियर माइंडसेट चाहिए इस वक्त कि आपको क्या करना है और किस तरह से मनी बनाने हैं, किस तरह से अपनी लाइफ में सक्सेस लानी है, किस तरह से जॉबलेस से आपको जॉब मिलेगी, किस तरह से आप एक पैशनेट इंसान बन सकते हो और अपने अंदर ये आपके अंदर ये कॉन्फिडेंट और सिक्योरिटी होनी चाहिए जो आपके अंदर नहीं है इस वक्त। ये चाकरा आपका ब्लॉक्ड है, ठीक है। अब एडवाइस देखते हैं आपके लिए फ्रॉम एंजल्स एंड स्पिरिट। या we have mother father God. या सो आपको डेफिनेटली ट्रस्ट होना चाहिए with mother father and God, higher sources पे। वो यूनिवर्स आपके साथ है, आप एक्शन लो, आप ना करो एक्शन और आप ना लो एक्शन और आप ना जाओ उस चीज़ के पीछे और आप उस चीज़ के लिए स्ट्रगल ना करो तो ना हो तो फिर और चीज़ है। And then we have romance and connection. या अगर ये रोमांस और कनेक्शन की बात है और आपको लगता है कि लोगों की लाइफ में है और आप सिंगल हो या आप ऐसे सिंगल रह जाओगे, नो, ये चीज़ भी आपकी लाइफ में आएगी with this romance and connection. So आपका टाइम भी आएगा जब आपके लिए राइट टाइम होगा। या अगर आपको लगता है कि आप इतने गुड लुकिंग नहीं हो, आप खूबसूरत नहीं हो, लोग आपको नहीं अट्रैक्ट करेंगे, नो, आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आप आ, आप अपने आप को प्रिपेयर्ड रखो, ठीक है, रिलेशनशिप के लिए भी और अपनी जो भी आपको सक्सेस चाहिए। डोंट, इस इस पाइल के लिए यही मैसेज आ रहा है, don't compare your life with anyone. अपने ऊपर फोकस कीजिए, अपनी सिक्योरिटी पे और अपनी सेफ्टी पे, ठीक है। So this is your reading. Hello pile number four, देखते हैं जिन जिन्होंने कार्ड नंबर फोर चूज़ किया है, आपका कौन सा चाकरा ब्लॉक्ड है इस वक्त और आप कैसे हील और इम्प्रूव कर सकते हो अपनी लाइफ में। So we have the heart chakra.
Okay, so this is green heart chakra. The frequency of the heart chakra, the green flower of life, supports our capacity to love deeply and unconditionally. Its healing properties, its healing, uh, properties harmonize the mind and the body. So आपका हार्ट चाक्रा इस वक्त क्लोज्ड है, या तो आपका दिल, आ, आपका हार्ट इस वक्त क्लोज्ड है इमोशनली, आप किसी के साथ अटैच नहीं हो, या आपका, आपको हार्ट को हीलिंग की ज़रूरत है, ठीक है। अगर आपका किसी के साथ ब्रेकअप हुआ है, सेपरेशन हुई है, या आपने अभी तक अपने पास्ट वाले, आ, जिन्होंने आपको हर्ट किया है उनको आपने माफ़ नहीं किया है, तो उसकी वजह से आपको ट्रस्ट इश्यूज़ हो सकते हैं कि आप दोबारा अपने हार्ट को ओपन नहीं करना चाहते किसी के लिए। लेकिन डेफिनेटली करना तो पड़ेगा, जब तक आप हील नहीं करोगे अपने हार्ट को तो आपके अंदर ये, आपकी लाइफ में ये न्यू बिगनिंग्स नहीं आएंगी लव में एंड रोमांस में। या आप बहुत सेंसिटिव हो लेकिन आप अपनी ये फीलिंग्स, ये वीक साइड किसी को दिखाना नहीं चाहते, आपको लगता है लोग आपका एडवांटेज लेंगे या आपको समझेंगे आप वीक हो। आप में से काफ़ी सारे लोग अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को रिप्रेस भी करते हो, आप नहीं दिखाना चाहते। अगर आप किसी को लाइक करते हो तो इस वक्त आपने अपनी फीलिंग्स को छुपा के रखा हुआ है, आप एक्सप्रेस नहीं कर रहे हो क्योंकि आपको लगता है कि ये इंसान आपको वीकनेस देखेगा या आपको लगता है कि ये इंसान आपको एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो आपको बहुत डिफ़िकल्टी होती है अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने में, इमोशंस को। आपका हार्ट चाक्रा क्लोज्ड है या अगर ओपन भी है तो आप अपनी फीलिंग को ओपनली, आप उसको ओपनली एक्सप्रेस नहीं कर रहे हो, तो आप अपनी फीलिंग्स को रिप्रेस किए जा रहे हो और जितना आप रिप्रेस करोगे वो उतना आपके लिए एक बर्डन, एक पेन बनेगा। या आपको अपने हार्ट चाक्रा को ओपन करने की ज़रूरत है। आप हो सकता है बहुत ज़्यादा क्लोज्ड ऑफ हो, आप लोगों को लेट इन नहीं करने देते हो, चाहे वो फ्रेंड्स हैं चाहे वो लवर्स हैं। तो देखते हैं अब आप इसको कैसे हील कर सकते हो। या with love, definitely love, love से। या या आपको डेफिनेटली अपने हार्ट को हील करने की ज़रूरत है। या बस सिक्स ऑफ सोर्ड्स, देखिए बॉटम ऑफ the deck है सिक्स ऑफ सोर्ड्स, तो आपको डेफिनेटली अपने हार्ट को हील करने की ज़रूरत है। आप एयर साइन हो सकते हो, वाटर साइन हो सकते हो, फायर साइन या अर्थ साइन, कोई भी साइन आपका हो सकता है, या आपका चार्ट जो है वो मिक्स है, सारे साइंस हैं। देखिए आपको पास्ट को भूलना ही पड़ेगा, आपको माफ़ ही करना पड़ेगा उन लोगों को जिन्होंने आपको हर्ट किया है, जिन्होंने आपको तकलीफ़ दी है, या जिन्होंने आपको कभी समझा नहीं, या जिन्होंने आपको हमेशा आपका एडवांटेज लिया है आपके इस, इस इतने अच्छे दिल का। आम, आप लोग बहुत क्लोज्ड ऑफ हो, आपके फ्रेंड्स नहीं हैं, आपको ओपन करना पड़ेगा ताकि आप अपने लाइफ में लोगों को लेट इन करो, लोगों के साथ ज़्यादा फ्रेंडशिप रखो, गैदरिंग्स में जाओ, आउटिंग करो, आम, बाहर घूमें फिरें, ठीक है। आम, इंटरेक्शन होना चाहिए लोगों के साथ, specially friend circle, close circles या रिलेशनशिप्स में भी, ठीक है। तो आप में काफ़ी सारे लोगों को ace of cup and ace of wand definitely एक न्यू बिगनिंग स्टार्ट करने की ज़रूरत है अपनी लाइफ में, एक न्यू पैशनेट बिगनिंग। अपने आर्ट को हाल हील कीजिए फ्रॉम द पास्ट, जो हो गया वो हो गया पास्ट में, उससे मूव ऑन कीजिए और उन लोगों को माफ़ कर दीजिए। um, उन लोगों के लिए नहीं, अपने लिए, अपने हार्ट को हील करने के लिए, ठीक है। I know आपने काफ़ी ज़्यादा पेन सहा है रिलेशनशिप्स में, फ्रेंडशिप में, लोगों ने आपका एडवांटेज लिया, स्पेशली फ्रेंड्स ने आपको चीट किया, हर्ट किया, लवर्स ने आपको किया, किसी तरह का भी आपका जब भी लोगों के साथ वास्ता पड़ा है, रिलेटिव्स हो सकते हैं, फ्रेंड्स हो सकते हैं, फैमिली हो सकती है, ऐसे लोगों ने हमेशा आपको हर्ट ही किया है। आपको लगा है कि रिलेशनशिप हमेशा वीकनेस ही रहे हैं, लोग आपके दिल का एडवांटेज लेते रहे हैं, लोग आप, आपके इस आपको समझते नहीं हैं, या आपका हमेशा आपका दिल ही टूटा है, ठीक है। या आपका हार्ट इतना क्लोज हो सकता है कि आपको लगता है कि आप, आप इस डर की वजह से, इस खौफ की वजह से अपने आप को एक्सप्रेस नहीं करते कि लोग आपका दिल तोड़ देंगे, ठीक है। तो आप सिर्फ लोगों के साथ फ्रेंडशिप रखते हो, रोमांस नहीं करना चाहते हो, या अगर आप आ, मतलब आप बिल्कुल क्लोज हो सकते हो। आप में से काफ़ी सारे लोग with the two of pentacles, आप लोग आ, अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करने में भी काफ़ी सोचते हो कि मैं करूँ या ना करूँ। आप एक इनडिसाइसिव एनर्जी में हमेशा रहते हो कि करना चाहिए नहीं करना चाहिए। देखिए, आपको अपने हार्ट को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। जो चीज़ आपको पसंद है, जो चीज़ आप एक्सप्रेस करते हो, जिस चीज़ से आपको लव है और पैशनेट हो आप उस चीज़ को, तो एक क्रिएटिव तरीके से अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस कीजिए, एक क्रिएटिव तरीके से आप अपने हार्ट को हील भी कीजिए, ठीक है। आप काफ़ी क्रिएटिव पर्सन हो, आप काफ़ी पैशनेट पर्सन हो बाय हार्ट, लेकिन सिर्फ और सिर्फ खौफ से, डर से और जो आपके पास में एक्सपीरियंस है उसकी वजह से आपको डर है और आप क्लोज्ड ऑफ हो चुके हैं और अब आप अपने हार्ट को ओपन नहीं करना चाहते, या आपका हार्ट इस वक्त हील नहीं है जिसको हील करने की ज़रूरत है, जो इस वक्त ब्लॉक्ड है। तो आपकी लाइफ में डेफिनेटली न्यू लवर आएगा, न्यू फ्रेंडशिप आएगी, न्यू कम्युनिटी आएगी, न्यू लोग आएंगे जब आप अपने आप को दोबारा से ओपन करोगे। तो सोचिए मत, डिसीजन लीजिए, ठीक है, और अपने आप को इस मेंटल कन्फ्लिक्ट से निकालिए, अपने इस पेन से निकालिए, ठीक है। आप सोचते बहुत हो या आप पास्ट में रहते हो, ठीक है, तो उस पेन से निकलिए, अपने आप को हील कीजिए। अब देखते हैं एडवाइस क्या आपके लिए, या compassion. Look at this all green in your reading. So आपकी सारी पाइल यही बोल रही है, कंपैशनेट, अपने आप से लव कीजिए और कंपैशन। आप काफ़ी कंपैशनेट पर्सन हो, ठीक है, चाहे आपका जो भी रेस है, जो भी कलर है, ठीक है, आप बहुत लविंग पर्सन हो, आप बहुत कनेक्टेड हो अपने रूट चाक्रा से, अर्थ, अपने, अपने हार्ट से, अपनी स्पिरिचुअलिटी से, अर्थ से, ठीक है। आप किसी को हर्ट नहीं करना चाहते, या अगर आपने किसी को हर्ट भी किया होता है तो आपको तकलीफ़ हो रही होती है अंदर से कि आपने ऐसा क्यों किया, लेकिन लोग आपके इस, इस, इस खूबसूरत दिल का, इस गोल्डन हार्ट का बहुत एडवांटेज लेते हैं और उन्होंने लिया भी होगा, लेकिन हर तरह के लोग ऐसे नहीं हो सकते हैं। आप बाउंड्री बनाइए और अपने इर्द गिर्द सिर्फ उन्हीं लोगों को आने दीजिए जो वाकई आपसे लव करते हैं और आपकी लाइफ में रहना चाहते हैं। उनके साथ कंपैशन ज़रूरी है।
ठीक है, ये दो कार्ड आए हैं। Let me see, honesty and communication. तो डेफिनेटली लोग आ, आपको अपने आप को एक्सप्रेस करना चाहिए। आप अपने फीलिंग को छुपाओ मत, एक्सप्रेस करो, ऑनेस्ट रहो, एक्सप्रेस करो कंपैशनेट तरीके से अपनी फीलिंग को, तो लोग आपको समझेंगे, ठीक है। लेकिन जो नहीं समझता डेफिनेटली समझ जाओ कि वो आपके लिए नहीं है। Then we have intuition and downloads. आप में से काफ़ी सारे लोग, आप अपने इंट्यूशंस को फॉलो कीजिए। मुझे लगता है आप लोग काफ़ी हाईली साइकिक हो, इंट्यूटिव हो, आपको पता चल जाता है ऑलरेडी कि कौन आपके लिए ठीक है कौन नहीं है। चाहे आपका जो भी रेस कलर है, आप जैसी भी हो, जैसे भी हो दिखने में, आप एक बहुत ही खूबसूरत इंसान हो, अंदर से भी और बाहर से भी। लेकिन आपको लगता है कि बाहर की दुनिया आपके लिए नहीं है, वो सिर्फ आपके हार्ट को एडवांटेज लेने के लिए है या आपका, आपको सिर्फ यूज़ करने के लिए है या आपका दिल तोड़ने के लिए। ऐसा नहीं है, हर तरह के इंसान नहीं होते हैं। आप डेफिनेटली अपने जैसे लोगों से कनेक्ट कीजिए जो आपकी तरह हैं, जो आप ही की तरह हैं और आपसे आप ही की तरह जो आपको एक्सेप्ट कर सकें, जो आपको अपने फ्रेंड सर्कल में इन कर सकें और वो आपको लगे कि वाकई वो आपकी तरह वो भी कंपैशनेट हैं और वो भी इस इस तरह के साइकिल से गुजरे हैं। तो इस तरह के लोगों से अपने आप को क्लोज़ कीजिए जो कल आपके लिए आपको नुकसान ना दे सकें, ठीक है, जो आपके लिए क्लोज्ड हों, जो आपके लिए अच्छे दोस्त हों, जो कंपैशनेट आपके साथ हों, जो आपके साथ ऑनेस्ट हों। ऐसे लोगों के लिए डेफिनेटली अपने आप को ओपन कीजिए और इस लाइफ में न्यू बिगनिंग स्टार्ट कीजिए। That's why आपका ये चाक्रा ब्लॉक्ड है। हेलो कार्ड नंबर फाइव, जिन्होंने ये वाला कार्ड चूज़ किया नंबर फाइव, देखते हैं आपका कौन सा चाक्रा ब्लॉक्ड है। We have the sacral chakra number two, and we have the frequency of the sacral chakra, the orange flower of life, supports our ability to flow with our desires and stimulates our creative power to manifest success and abundance in our life. तो इस वक्त आप में से काफ़ी सारे लोग जो हैं वो आपको समझ नहीं आ रही है, आप अपने डिज़ायर्स को फॉलो नहीं कर पा रहे हो या आपको समझ नहीं आ रही है कि इस वक्त क्या मैनिफेस्ट करना चाहिए। आप लोगों का ये सैक्रल चाक्रा ब्लॉक्ड है, आप इमोशनली भी ब्लॉक्ड हो सकते हो, ठीक है। आपको अपनी लाइफ में सक्सेस और अबंडेंस को अट्रैक्ट करने में भी डिफ़िकल्टी हो रही है इस वक्त। आपकी क्रिएटिव, आपके अंदर क्रिएटिव ब्लॉक्स भी हैं, ठीक है। आप अपने आप को क्रिएटिव तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो या आपके अंदर जो क्रिएटिविटी है आप उसको छुपा रहे हो, आप उसको ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं कर रहे हो, ठीक है। आप उस पर वर्क नहीं कर रहे हो। अगर आप कोई क्रिएटिव इंसान हो और आपको लगता है कि आपके अंदर क्रिएटिविटी है, अपने अंदर की क्रिएटिविटी को एक्सप्लोर कीजिए और जानिए कि आप कितने क्रिएटिव हो सकते हो। छुपाइए मत उस टैलेंट को और उसी तरह उसी तरीके से ही आप अपने अंदर फिर ये आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट कर पाओगे सक्सेस और अबंडेंस। Now let's see कि क्या करना चाहिए अपने आप को हील करने के लिए इस सैक्रल चाक्रा से। या आपको अबंडेंस चाहिए, लेकिन ये अबंडेंस ऐसे नहीं मिलेगी आपको। डेफिनेटली um, उस पर um, वर्क करना पड़ेगा। आप बहुत पावरफुल इंसान हो, आप बहुत कुछ कर सकते हो, आप बहुत टैलेंटेड इंसान हो। World card, wow, so something with the internet और सोशल मीडिया, या ये वर्ल्ड वाइड आपका वर्ल्ड का टूर भी हो सकता है अगर आप इस तरह के फेमस भी बन सकते हो। लेकिन ज़्यादातर मुझे ये सोशल मीडिया पे नज़र आ रहा है। आजकल जितना बंदा इंसान सोशल मीडिया पे और इंटरनेट पे फेमस होता है तो आपके अंदर ये टैलेंट है। आप एक्वेरियस हो सकते हो, लियो, आप जेमिनाई या विर्गो हो सकते हो, कैप्रिकॉन हो सकते हो, टॉरस हो सकते हो, स्कॉर्पियो हो सकता है आपके चार्ट में, आम, या आपके चार्ट में एक्वेरियस हो सकता है, ठीक है। ये लियो और एक्वेरियस का एक्सिस भी है, तो आपका लियो और एक्वेरियस आपका साउथ नोड नॉर्थ नोड, जैसे राहु और केतु लियो और एक्वेरियस में हो सकते हैं, या लियो एंड एक्वेरियस में आपका एट्थ हाउस हो सकता है, टेंथ हाउस हो सकता है, ठीक है। या आपका सन टेंथ हाउस में हो सकता है, या आपका सन एक्वेरियस में हो सकता है, आपका सन इलेवेंथ हाउस में हो सकता है। चार्ट की बात कर रही हूँ मैं, बर्थ चार्ट की, ठीक है। तो आप बहुत टैलेंटेड इंसान हो विद द मैजिशियन, लेकिन आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा कि आपके अंदर ये टैलेंट है और आप इस चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हो। तो इस वक्त टाइम आ गया अपने डिज़ायर्स को फॉलो करने का, अपने ड्रीम्स को फॉलो करने का। आप नहीं कर रहे हो अपने ड्रीम्स को फॉलो, आप अपने जब आप आपके अंदर ये स्किल आ जाएगी कि अब मेरा, अब मुझे पता है कि मुझे क्या करना है और मेरे ड्रीम्स क्या हैं और मैं अपने ड्रीम्स को फॉलो करूँगी या करूँगा विद स्टार कार्ड। मुझे स्टार बनना है, मुझे फेमस बनना है, मुझे पॉपुलर बनना है और मेरे अंदर ये स्किल है, मेरे अंदर टैलेंट है। डेफिनेटली एक्सप्लोर इट। आप उस चीज़ को एक्सप्लोर नहीं कर रहे हो। सो, आप डेफिनेटली जिन लोगों ने ये कार्ड चूज़ किया नंबर फाइव, आप एक डेफिनेटली आपकी डेस्टिनी है, you will be popular, you will be successful, you will you will be well known. आप डेफिनेटली एक पब्लिक आई में शायद ऑलरेडी हो या आप एक पब्लिक आई में बनोगे, ठीक है। और आप इसी तरीके से ही, जिस तरीके से ही आप अपना टैलेंट, अपनी स्किल, जो भी आपकी पावर है, जो भी आपका पर्सनल टैलेंट है, आपकी पर्सनल स्किल है, ठीक है, आप मेकअप आर्टिस्ट हो सकते हो, आप डिज़ाइनर हो सकते हो, आप क्रिएटिव हो सकते हो, आप पेंटर हो सकते हो, ठीक है, आप सोशल मीडिया पे कोई कवर कर रहे हो, यूट्यूबर हो, इन्फ्लुएंसर हो, टिकटॉकर हो, ठीक है, आप कोई भी किसी तरह का भी आपका टैलेंट है इंटरनेट पे या सोशल मीडिया पे, या आप कोई टीचर हो, या आप कोई प्रोग्राम करते हो लर्निंग का, एजुकेशन का, स्पिरिट का, जो भी आपका आपका टैलेंट है, ठीक है, वही आपकी लाइफ में Abundance लेके आएगा और आपको सक्सेस देगा। मैं Abundance और सक्सेस की बात कर रही थी, वही आपको पैसा भी देगा, ग्रोथ भी देगा, आपकी लाइफ में सक्सेस भी होगी और आपकी जनरेशन, आपकी फैमिली और पता नहीं जनरेशन्स ही खुश होंगी, उससे उससे फ़ायदा उठाएंगी। एंड यहाँ पे नज़र आ रहा है definitely you will be well known because of your talent. आप अपने टैलेंट, अपनी स्किल्स, अपने इस इस इसी डिज़ायर्स की वजह से जो आपका ड्रीम है उसको चेस करोगे, आप में सक्सेसफुल बनोगे, ठीक है। You will be a star, popular star, जो भी आपकी फील्ड होगी या जो भी आपका टैलेंट है। And with the seven of cups आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा फिर अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, ठीक है। फिर आपको समझ आएगा कि क्या आपके लिए ठीक है और क्या आपके लिए गलत है। सोच समझ के डिसीजन लेना है, क्योंकि सेवन ऑफ कप्स में आ, बहुत सारे ऐसे कप हैं जो आपके लिए, आपको एक किस्म की टेम्पटेशन है, ठीक है। तो आपको अपने ड्रीम्स को चेस करना है।
और जो भी आपके ड्रीम्स होंगे फिर उसी वजह से आपकी लाइफ में ये सक्सेस भी आएगी और आपके ड्रीम्स की जो आपकी जो भी विशेज़ हैं वो पूरी होंगी। लेकिन सैक्रा चाक्रा को ओपन कीजिए, ठीक है? अपनी डिज़ायर्स को फॉलो कीजिए। आपको अपने ऊपर ट्रस्ट होना चाहिए कि आप इतने स्किलफुल, आप पावरफुल हो और आप कर सकते हो। या look at this, we have a sacred plan. आपको डेफिनेटली यहाँ पे एडवाइस है कि गॉड की तरफ से एक सेक्रेड प्लान है आपके लिए। आपकी डेस्टिनी आपका वेट कर रही है। अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए, अपने इस एनर्जी को यूज़ कीजिए एक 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 स्किलफुल तरीके में। ग्राउंड कीजिए इस एनर्जी को और फोकस कीजिए अपने ड्रीम्स पे। And we have the earth and ground. या यही जस्ट मैं बात कर रही थी, यही मैं बोल रही थी। अपनी एनर्जी को ग्राउंड कीजिए और फोकस कीजिए कि आपके अंदर टैलेंट है और कैसे आप अपनी एक प्लान बनाइए कि कैसे आप ये चीज़ अचीव कर सकते हो, कैसे ये सक्सेस, ये abundance, ये पॉपुलैरिटी आप अचीव कर सकते हो अपने टैलेंट से, अपनी स्किल से, अपनी पावर से। ओके, सो ये आपकी reading. Like share and subscribe. मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में। हेलो कार्ड नंबर सिक्स, जिन्होंने कार्ड नंबर सिक्स चूज़ किया, देखते हैं कि आपका कौन सा चाक्रा ब्लॉक्ड है और आप इसको कैसे हील कर सकते हो इस वक्त और, और इम्प्रूव कर सकते हो। This is a crown chakra. Okay, so हमारे पास है क्राउन चाक्रा नंबर सेवन। सेवन आपका लाइफ पाथ नंबर हो सकता है, डेट ऑफ बर्थ, um, या सेवन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, आप बहुत ज़्यादा देखते होगे। नंबर पर्पल कलर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, लाइट पर्पल या dark purple. You have the, the frequency of the crown chakra, the violet flower of life, supports our spiritual connection to the universe and our ability to transmute negative energy into light. So crown chakra आपका ब्लॉक्ड है, इसका मतलब आप स्पिरिचुअलिटी पे या तो आप बहुत प्रैक्टिकल हो या आप बहुत लॉजिकल हो, um, आप स्पिरिचुअलिटी के साथ कनेक्टेड नहीं हो और आपका ये चाक्रा इस वक्त ब्लॉक्ड है, तो आपको डेफिनेटली स्पिरिचुअल ज़्यादा होना पड़ेगा, स्पिरिचुअलिटी के साथ कनेक्ट होना पड़ेगा, मेडिटेट करना पड़ेगा, हील करना पड़ेगा, अपनी इस एनर्जी को ट्रांसम्यूट करना पड़ेगा। नेगेटिव एनर्जी जो आपके अंदर है या आपके अंदर नेगेटिव थिंकिंग आती है गॉड को लेके, यूनिवर्स को लेके, रिलीजन्स को लेके, लोगों के स्पिरिचुअल बिलीफ्स को लेके, ठीक है। आम, आप देख सकते हो कि आम, लोग इवन टैरोट को लेके बहुत नेगेटिव बात करते हैं या टैरो रीडर्स को लेके या किसी तरह की भी गाइडेंस को लेके नेगेटिव बात करते हैं, प्रिडिक्शंस को लेके, ठीक है। सो डेफिनेटली ये जो आपके अंदर एनर्जी है उसको ब्लॉक करना पड़ेगा, ट्रांसम्यूट करना पड़ेगा, क्योंकि आपको इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, ना आपको इतनी ज़्यादा कनेक्टिविटी है स्पिरिट या गॉड के साथ या स्पिरिचुअलिटी के साथ। तो आपका क्राउन चाक्रा ब्लॉक्ड है, ठीक है। तो ज़्यादातर आपके हर वक्त आपके सर में दर्द रहता होगा, ठीक है, या आप ज़्यादातर लॉजिकल इंसान हो या प्रैक्टिकल, तो आपको ये ये चीज़ें आपको फ़न लगती होंगी या आपको मजाक लगता होगा। अगर कोई आपके सामने कोई स्पिरिचुअलिटी को या रिलीजन को लेके या कोई इस तरह की बात करता होगा तो आपकी समझ में नहीं आती होगी, ठीक है। या आपको ऐसे लोगों से मिलना पड़ता होगा जो आम, कहीं ना कहीं आपका ऐसे लोगों से वास्ता पड़ता होगा जो रिलीजन से कनेक्टेड हैं या स्पिरिट स्पिरिट से कनेक्टेड हैं, तो आपको उनकी समझ नहीं आती होगी क्योंकि आपका क्राउन चाक्रा ब्लॉक्ड है इस वक्त, ठीक है, चाहे आप लड़की हो या लड़का।
आपको डेफिनेटली हायर सोर्सेज के साथ कनेक्ट होने की ज़रूरत है, आ, अपनी इस नेगेटिव एनर्जी को ट्रांसम्यूट करने की ज़रूरत है, आपको अपने इस चाक्रा पे वर्क करने की ज़रूरत है ताकि आपको उनके हायर सोर्सेज पे बिलीव हो। जब तक गॉड और यूनिवर्स पे और हायर सोर्सेज पे बिलीव नहीं होगा तो आपको उनकी तरफ से मिलने वाली Abundance भी नहीं मिलेंगी, ठीक है। अम, तो आपकी प्रेयर्स नहीं सुनी जाएंगी, आपको Success नहीं मिलेगी, आपको वो चीज़ नहीं मिलेगी जो दूसरे लोगों का फेथ और बिलीव उनको ले जाएगा कनेक्ट करके गॉड से। अब देखते हैं कि आपको किस तरह से इम्प्रूव करना चाहिए ये। या फिर the four of swords, meditation करके, हीलिंग करके और अपने आप को कनेक्ट कीजिए ज़्यादा ऐसे लोगों के साथ ताकि आप लोगों के इमोशंस को अंडरस्टैंड कर सको, फीलिंग को अंडरस्टैंड कर सको। Bottom of the deck king of pentacles. या आप लोग हो सकते हो कि ज़्यादा प्रैक्टिकल लोग हो, ठीक है। आप टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन हो सकते हो या fire sign, Aries, Leo, Sag, water sign भी हो सकते हो आप, लेकिन वाटर साइंस के साथ आपका ज़्यादातर वास्ता पड़ता होगा, या आप एयर साइन भी हो सकते हो, ठीक है। तो आप लोग काफ़ी प्रैक्टिकल हो, ठीक है। तो आप इस एनर्जी को किस तरह हील कर सकते हो? मेडिटेशन करके, हीलिंग करके, लोगों के साथ डिस्कशन करके, लोगों के साथ मिलजुल के, जो ऐसे लोग हैं जो काफ़ी स्पिरिचुअल हैं या इस तरह की फील्ड में वर्क कर रहे हैं, ठीक है, उनसे मिल के, उनसे बात करके कि किस तरह से ये सब कुछ चलता है और आप कैसे अपने आप को हील कर सकते हो, गाइड कर सकते हो, ठीक है। आपको चैरिटी भी करनी चाहिए। हो सकता है आप चैरिटी पे बिलीव नहीं करते या आप इस तरह पे किसी को देने पे बिलीव नहीं करते, तो डेफिनेटली आपको देना चाहिए या आपको चैरिटी भी करनी चाहिए ताकि आपके अंदर ये sense of empathy, sense of compassionate, लोगों के साथ कनेक्ट करने का आपको मौका मिल सके। अपनी इमोशनल साइड को uh, जो है वो एक्सप्रेस कीजिए लोगों के साथ, ज़्यादा ऐसे लोगों के साथ कनेक्ट रहिए जो इस फील्ड में ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं, जो चैरिटी वर्क कर रहे हैं या चैरिटेबल लोग हैं, ऑर्गेनाइजेशन में हैं, जो काफ़ी स्पिरिचुअल लोग हैं, इंट्यूटिव हैं, साइकिक हैं, हीलर हैं, किसी न किसी तरह से लाइट वर्कर लोग हैं जो इस तरह की फील्ड में वर्क कर रहे हैं, तो उनको देखिए या उनके साथ उनकी लाइफ, उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिए या उनकी लाइफ के बारे में सोचिए कि उन्होंने उन्होंने ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं। कोई पागल तो नहीं होगा ना कि अपनी लाइफ को सब कुछ छोड़ के गिव अप करके किसी और को अपना पैसा दे रहा है, किसी और को अपना चैरिटी दे रहा है, किसी और की हेल्प कर रहा है, गरीब की है या जैसे भी है। ये कोई इंसान है जो हीलर है, थेरापिस्ट है, उसको क्या पड़ी है सौ लोगों की जाके या हज़ारों की जाके हेल्प करें या गाइड करें, ठीक है। या एक मोटिवेशनल स्पीकर है, उसको क्या है, उसको क्या बदले में मिल रहा है लोगों को दे के इस तरह की बात करने के, ठीक है। या आप मुझे दे सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम जैसे लोग Tarot reading कर रहे हैं यहाँ पे, ऑब्वियसली हमें यूट्यूब से अगर आप लोग कहो कि अर्निंग कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, लेकिन हमें क्या पड़ी है कि यहाँ पे हम अपना टाइम वेस्ट करें। हम पैसा तो किसी और तरीके से भी कमा सकते हैं, ठीक है। टीचिंग कर सकते हैं, हम लोग बिजनेस कर सकते हैं, लाइफ में कुछ और कर सकते हैं, लेकिन गॉड ऐसे लोगों को चुनता है जिनका क्राउन चाकरा ओपन होता है, जिनका थर्ड चाकरा ओपन होता है, जो लोग एक नेचुरली बॉर्न हीलर होते हैं या वो इस फील्ड में आते हैं बाय चॉइस, ठीक है। तो वो डेफिनेटली ऐसे लोगों की लाइफ को सोचिए, उनसे मिलिए कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। और with the nine of wands उनके पैशन को समझिए, ना कि उनको जज कीजिए, क्योंकि ये जजमेंटल एनर्जी हो सकती है आपके अंदर, या आपको ऐसे लोग पागल नज़र आते होंगे, या आपको लगता होगा कि ऐसे लोग पैसे के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं या इस तरह की चीज़ कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है, आप जजमेंटल नहीं हो सकते, किसी के वर्क को भी आप जज नहीं कर सकते हो। आपको नहीं पता किसी की इंटरनल लाइफ क्या है और वो काम क्या कर रहा है या उसकी नीयत क्या है, उसकी इंटेंशंस क्या हैं, तो आपको नहीं पता, ठीक है। तो डेफिनेटली आपका क्राउन चाक्रा ब्लॉक्ड है, आपको मज़ीद जो है वो गॉड से, स्पिरिट से, यूनिवर्स से और ऐसे लोगों से जो लोग इस तरह के फील्ड में हैं उनसे कनेक्ट होने की ज़रूरत है, या उनकी लाइफ को एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको समझ आएगी ज़्यादा अगर आप प्रैक्टिकल इंसान हो और काफ़ी जजमेंटल टाइप ऑफ इंसान हो कि आपको समझ नहीं आती है ये चीज़, ठीक है। Now let's see कि एडवाइस क्या है आप लोगों के लिए, आपका चाक्रा ये क्यों ब्लॉक्ड है। वी हैव सेल्फ एक्सेप्टेंस, या आप में से काफ़ी सारे लोगों को अपने आप को एक्सेप्ट करना चाहिए, आप जैसे भी हो। आप हो सकता है इस तरह की चीज़ें फील करते हो, लेकिन आपको एक्सप्रेस करने में या ट्रस्ट करने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। And we have a no. So yeah मुझे लगता है कि आप इस तरीके से किसी का हार्ट विन नहीं कर सकते हो। This is not the kind way to deal with yourself. और आप ना ही किसी को इस तरह जजमेंटल बन सकते हो, ना आप हर्ट कर सकते हो, ना आप खुद को हर्ट कीजिए, ठीक है। क्योंकि अगर आप समझते हो कि आप कुछ अच्छा कर रहे हो तो इसका मतलब कुछ लोग आपको भी जज कर सकते हैं। तो डेफिनेटली एक्सेप्ट कीजिए जैसे आप खुद हो, आपके अंदर भी तो एक एक्सेप्टेंस है, आप अपने आप को जैसे एक्सेप्ट कर रहे हो आप वैसे हो, और जो लोग जैसे हैं उनको भी एक्सेप्ट करने की वैसे कोशिश कीजिए, क्योंकि आपको नहीं पता किसी की आ, पीछे हिस्ट्री क्या है, आपको नहीं पता किसी कौन किस बेस पे वर्क कर रहा है और कैसे हायर सोर्सेज हो सकती हैं, ठीक है। अगर आपको क्राउन चाक्रा, आपका यूनिवर्स या स्पिरिचुअलिटी पे बिलीफ नहीं है, रिलीजन्स पे नहीं है, या आप इतना प्रैक्टिस नहीं करते हो, तो डेफिनेटली आपको इस वक्त क्राउन चाक्रा ओपन करने की ज़रूरत है, ताकि आप मेडिटेशन कर सको और सोच सको ये सब कुछ क्या है और अपनी लाइफ में ये चीज़ें हील कर सको और कनेक्ट हो सको मोर अपने इमोशंस के साथ, फीलिंग्स के साथ, ना कि उनको प्रेस करने की, रिप्रेस करने की और अपने इमोशंस को जज करने की, ना ही अपने आप अपने इस इमोशंस को एक्सेप्ट करने की। तो फिर वो फिर गलत तरीके से निकलता है अपने आप से, ठीक है। हम इंसानों की फिर वो एक और तरीके से ही निकलता है। अब in abusive way, in a trolling way, in a judgmental way, in a angerment, in a frustration, एक नफ़रत के तौर पे ये फिर ये चीज़ बाहर निकलती है। तो उस चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए। ये आपका चाक्रा इसलिए ब्लॉक्ड है, ठीक है। या आपके अंदर बहुत नेगेटिव एनर्जी हो सकती है, या आप बहुत नेगेटिव अपने बारे में सोचते हो या लोगों के बारे में। एक चीज़ तो यहाँ पे कंफर्म है, ठीक है। तो ये जो भी एनर्जी है उसको ट्रांसम्यूट कीजिए, रिलीज़ कीजिए और उसको कंपैशन के साथ, एक्सेप्टेंस के साथ, लव के साथ, ठीक है, उसको एक्सेप्ट कीजिए।
Hello last group number seven, pile number seven, जिन्होंने भी कार्ड नंबर सेवन चूज़ किया, देखते हैं कि कौन सा आपका चाक्रा ब्लॉक्ड है। एक ही रह गया and that is solar plexus chakra. Yes, number three. तो ये आपका चाक्रा ब्लॉक्ड है। Let's see the frequency of the solar plexus chakra, the yellow flower of life, supports our sense of self, our personal power and our will power, as well as our knowing of who we are and what our contribution is to the whole. तो आप में से काफ़ी सारे लोगों का इस वक्त सोलर प्लेक्सस चाक्रा ब्लॉक है। आपका नंबर थ्री बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। आपका लाइफ पाथ नंबर थ्री हो सकता है, डेट ऑफ बर्थ, या आप बहुत ज़्यादा थ्री देख रहे हो, या अगर किसी के साथ डील कर रहे हो आ, उनके साथ थ्री जुड़ा हुआ है, थ्री इयर्स एज गैप हो सकता है, कुछ भी। So with the solar plexus chakra का मतलब ये है कि आप अपने आप को एक्सेप्ट करते हो, आप जैसे हो, और आपको एक सेंस होता है कि आप खुद क्या हो और आप यहाँ पे आपके अंदर, आप यहाँ आपकी लाइफ का पर्पस क्या है, आपकी सोल का पर्पस क्या है। क्योंकि ये चीज़ आपके अंदर इस वक्त ब्लॉक्ड है, हम रीडिंग करें कि ब्लॉक्ड क्या है, क्या चीज़ ब्लॉक्ड है आपकी और आप उसको कैसे हील कर सकते हो। तो इस वक्त आपको समझ नहीं आ रही कि आप क्या हो, आपको आपका कंट्रीब्यूशन क्या है इस वर्ल्ड में या कम्युनिटी में या अपनी फैमिली में या एज अ होल, आप खुद को आपकी समझ नहीं आ रही है। आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि इस वक्त आपको कहाँ जाना चाहिए, किस फील्ड में जाना चाहिए या कौन सी आपकी डायरेक्शन आपके लिए बेस्ट है। ठीक है, आपको ख़ुद की भी नहीं समझ आ रही है, ना आपको आ, अपनी लाइफ की समझ आ रही है, ये प्रॉब्लम हो सकती है। आपको आ, अपना एक सेंस भी नहीं पता है इस वक्त, आपको शायद आपने अपने अभी तक अपना लाइफ पर्पस या सोल पर्पस नहीं ढूंढा है, तो आपका ये चाक्रा ब्लॉक्ड है इस वक्त। We have, कैसे हील कर सकते हो आप? लुक एट दिस। आपकी चार्ट में वाह मेजर आर्काना, आपके चार्ट में एक्वेरियस, लियो, पाइसिस, सैजिटेरियस बहुत प्रोमिनेंट हो सकता है, या आपका सन जो है वो पाइसिस में या एक्वेरियस में हो सकता है। ठीक है, या आपके लाइफ में डेफिनेटली नेपच्यून, यूरेनस और पाइसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप साइकिक हो, नेचुरली बॉर्न साइकिक हो, या आप डेफिनेटली ये एबिलिटीज़ आपके अंदर लाइफ में आएंगी। देखिए विद द हाई प्रिस्टेस आपको डेफिनेटली अपने इंट्यूशंस पे ट्रस्ट करना ही पड़ेगा। ठीक है, आप जब तक अपने इंट्यूशंस पे, अपने आप पे ट्रस्ट नहीं करोगे, आपको अपने सेल्फ बिलीफ नहीं होगा, आपको खुद पे ट्रस्ट नहीं होगा कि आप क्या बोल रहे हो, क्या कह रहे हो, या आप क्या कर रहे हो, क्या सुन रहे हो, आप क्या करना चाहते हो। जब खुद पे बिलीव नहीं होगा तो लोगों को भी आप पे ट्रस्ट नहीं होगा, या उनको समझ आएगी आपकी। ठीक है, and with the star card and sun, ये कार्ड ये भी बताता है क्योंकि सोलर प्लेक्सस चाक्रा ज़्यादातर ऐसे लोग होते हैं जो पब्लिक में होते हैं, पब्लिक आई में होते हैं, काफ़ी पॉपुलर होते हैं, क्योंकि उनको पता होता है वो क्या कर रहे हैं और वो अपनी लाइफ की वही एक्शन लेते हैं जो उनको आ, फाइनली उनको पता होता है उन्हें क्या करना है। तो डेफिनेटली आप, आपका इस लाइफ टाइम में आप एक पॉपुलर स्टार बनोगे या आपका जो भी वर्क होगा आप एक फेमस, एक वेल नाउन पर्सन बनोगे, आपकी इज़्ज़त होगी, आपकी रिस्पेक्ट होगी, लोग आपको इंस्पिरेशन के तौर पे भी शायद देखेंगे। शायद आप एक साइकिक हो, इंट्यूटिव हो, टैरो रीडर हो, जस्ट लाइक मी, आप एक लाइट वर्कर हो, ठीक है, आप, आप थेरापिस्ट हो सकते हो, आप स्टार हो सकते हो किसी ना किसी तरह से पब्लिक में, सोशल मीडिया पे, ठीक है। तो या आप एक आर्टिस्ट हो सकते हो किसी तरह से, ठीक है, या आपके अंदर ये क्वालिटीज़ हैं लेकिन आप उसको एक्सप्लोर नहीं कर रहे हो। तो आपको टाइम आ गया है, अब लोगों पे या ऐसे लोगों को या पास्ट को निकालिए और अपने आप पे अपने आप पे ट्रस्ट कीजिए, ठीक है। और अब लोगों का वेट मत कीजिए, इस अपॉर्चुनिटी का वेट मत कीजिए। अब टाइम आ गया कि आप अपनी लाइफ की एक डायरेक्शन चूज़ कीजिए, एक, एक, एक फाइनली एक डिसीजन लीजिए कि आपको करना क्या है। और मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी सारे लोगों को ऑलरेडी पता है, लेकिन फैमिली के दबाव की वजह से या आपके कल्चर या रिलेटिव्स, ट्रेडिशन, इस तरह की दबाव की वजह से आप अपने आप को जो है वो नहीं कर पाते हो। आप अपने आप को छुपा रहे हो, आप अपने स्किल्स को छुपा रहे हो, आप अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो। सो द हाई प्रीस्टेस का मतलब है आप यहाँ पे आपका मकसद छुपना नहीं है, आपका मकसद है पॉपुलर होना, आपका मकसद है वो काम करना, लोगों की हेल्प करना। शायद आपका काम है यहाँ पे लोगों को हील करना, गाइड करना, ठीक है, एक अच्छे तरीके से कि जब आपको ख़ुद एक सेंस होगा कि आप क्या हो तो आप दूसरे लोगों को भी फिर गाइड कर सकोगे कि आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। तो आपके लिए ईजी हो जाएगा डिसीजन लेना विद टेन ऑफ पेंटिकल्स। और इसी सोर्स से फिर आपके पास या आपका जब एक सेंस आएगा या आप एक जो चीज़ भी अपने लिए स्टार्ट करोगे, फैमिली बिजनेस है या एक न्यू क्रिएटिव वर्क है, एक पॉपुलैरिटी है आपके लिए, फिर उसी वजह से आपके पास पैसा भी आएगा, आपको नाम भी मिलेगा, फेम भी मिलेगा और सक्सेस भी मिलेगी, ठीक है। तो लोगों की परवाह मत कीजिए, अपनी परवाह कीजिए। इवन आपकी फैमिली भी अगर अगेंस्ट है लेकिन आपको ये चीज़ सही लगती है, then follow your intuition, follow your जो आपकी सोल कह रही है आपको करने के लिए। Then we have intuition and downloads. या आप लोग काफ़ी इंट्यूटिव हो और आपको डेफिनेटली मुझे लगता है साइंस के थ्रू, सिंबल्स के थ्रू या आपको ड्रीम्स के थ्रू काफ़ी ज़्यादा गाइड किया जाता है यूनिवर्स की तरफ से। तो डाउनलोड्स को डाउनलोड कीजिए। आप एक साइकिक मीडियम भी हो सकते हो, आप एक एस्ट्रोलॉजर हो सकते हो, ठीक है, आप एक फॉर्चून टेलर भी हो सकते हो, पाम रीडर हो सकते हो। तो किसी ना किसी तरह से ऐसे हिडन वर्क में जहाँ पे आप लोगों की हेल्प कर सकते हो, गाइड कर सकते हो, नर्सिंग फील्ड से हो सकते हो, डॉक्टर फील्ड से हो सकते हो, कोई भी फील्ड जिसमें आपको अपना टैलेंट दिखाना है। आपको पता होना चाहिए कि ये काम मेरी, मेरे लिए बना है और ये मेरा सोल का पर्पज़ है, ये मेरी लाइफ का पर्पज़ है। We have a self acceptance. Yes, अपने आप को एक्सेप्ट कीजिए, आप जैसे भी हो। ज़रूरी नहीं है कि लोग आपको एक्सेप्ट करें, सोसाइटी आपको एक्सेप्ट करे, फैमिली आपको एक्सेप्ट करे, आपको ख़ुद को एक्सेप्ट करना है। जिस दिन आपने अपने आप को एक्सेप्ट कर लिया और ये चाकरा आपका ब्लॉक्ड है तो आपको कोई नहीं रोक सकता इस सक्सेस को पाने से और इस सक्सेस और फेम को पाने से, ठीक है। So this is your reading. Like, share and subscribe. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Bye guys.